तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंडियन आर्मी के बारे में बात करने वाले हैं, जिसमें कि two army headquarter regiment Meerut cantt से जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे आप इसका ऑफलाइन फॉर्म फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म फिलअप करने के बाद कौन-कौन से आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा, कैसे आपको सेंड करना होगा, सभी जानकारियां मैं आप लोगों को इस वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप करते हुए लास्ट तक देखिएगा और अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पे जो नोटिफिकेशन जारी किया गया था, ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जो कि यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट न्यूज में नोटिफिकेशन इसका जारी किया गया था, जिसका जो नोटिफिकेशन का वीडियो है मैं आप लोगों को अलग से बना चुका हूँ। उसका जो लिंक है आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप उस वीडियो को देख लेंगे तो सभी आपको जानकारी हो जाएगी कितना क्वालिफिकेशन है, फॉर्म को फिलअप करने के लिए कितनी वैकेंसी जारी की गई है, कैसे आपका सिलेक्शन होगा, सभी जानकारियाँ आप लोगों को नोटिफिकेशन वाले वीडियो से मिल जाएगी। तो वहां से आप उस वीडियो को देख लेंगे और इसके बाद ही आपको यहाँ पे फॉर्म फिलअप करने वाले वीडियो को देखना होगा। तो फॉर्म फिलअप करने के लिए सबसे पहले आपको एप्लीकेशन फॉर्म की आवश्यकता होगी। तो एप्लीकेशन फॉर्म का जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, वहां से आप एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करके इसके बाद आपको प्रिंट आउट करवा लेना होगा। प्रिंट आउट करवाने के बाद कुछ ऐसा आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिल जाएगा, जो कि यहाँ पे मैंने टाइप करके बनाया हुआ है। जो यहाँ पे नोटिफिकेशन में फॉर्म दिया गया था छोटा था, इसलिए मैंने यहाँ पे टाइप करके फॉर्म को बनाया हुआ है। जिसमें कि सबसे पहले आपको यहाँ पे देना होगा पोस्ट नेम, जिस भी पोस्ट के लिए आवेदन करना चाहते हैं पोस्ट नेम आपको देना होगा। इसके बाद आपको दिया गया इसमें कैंडिडेट नेम आपको देने के लिए यहाँ पे आपको अपना फुल नेम देना होगा, जो आपका नेम होगा। और इसके बाद नंबर थर्ड में आपको दिया गया इसमें फादर नेम देने के लिए, तो यहाँ पे आपको फादर का फुल नेम अपना देना होगा। फादर नेम देने के बाद इसके बाद नीचे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ देना होगा, जो आपका डेट ऑफ बर्थ होगा। और इसके बाद नंबर फाइव में आपको दिया गया इसमें एप्लीकेशन फॉर्म के लास्ट डेट से यानी पाँच अक्टूबर से आपको अपना एज कैलकुलेट करना होगा। कैलकुलेट करने के बाद जितना भी आपका एज आएगा ईयर, मंथ और डे में आपको यहाँ पे अपना एज इसमें लिखना होगा। लिखने के बाद यहाँ पे आपको अपना फोटोग्राफ चिपकाना होगा, जो कि यहाँ पे लेटेस्ट फोटो चिपकाएंगे। और यहाँ पे आपको फ़ोटो को अटेस्टेड भी करना होगा, यानी आपको फ़ोटो के ऊपर सिग्नेचर कर देना होगा, जैसे यहाँ पे मैंने सिग्नेचर किया हुआ है। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें परमानेंट एड्रेस आपको देने के लिए, जो कि आपको पिन कोड के साथ फिलअप करना होगा। तो जो आपका परमानेंट अस्थायी पता होगा उसे आप फिलअप करेंगे, जो कि आप पिन कोड के साथ फिलअप करेंगे। और इसके बाद नंबर सेवन में आपको दिया गया इसमें कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस आपको फिलअप करने के लिए, जो कि यहाँ पे कोरस्पॉन्डेंट एड्रेस भी आपको यहाँ पे पिन कोड के साथ फिलअप करना होगा, यानी जो आपका अस्थायी पता होगा उसे आप फिलअप कर लेंगे। अगर आपका अस्थायी और अस्थायी दोनों पता सेम होगा तो दोनों में यहाँ पे आप सेम फिलअप कर सकते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे सेम फिलअप किया हुआ है, अगर आपका सेम होगा तो दोनों में यहाँ पे आप सेम भी फिलअप कर सकते हैं। और इसके बाद नंबर एट में आपको दिया गया इसमें कैटेगरी आपको देने के लिए, जो आपकी कैटेगरी होगी OBC, SC, ST, EWS, ESM, general, यहाँ पे आपको अपना कैटेगरी इसमें देना होगा। और इसके बाद नीचे आपको अपना क्वालिफिकेशन देना होगा, जो भी क्वालिफिकेशन होगा मैट्रिकुलेशन ट्वेल्थ होगा, जो आपका क्वालिफिकेशन होगा उसे आप यहाँ पे लिखेंगे और उसका जो मार्कशीट और सर्टिफिकेट होगा उसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ अटैच कर देना होगा। और इसके बाद नीचे नंबर टेन में आपको दिया गया इसमें एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट लगाने के लिए अगर आप जिस पोस्ट के लिए आवेदन करते हैं और उसमें आपके पास एक्सपीरियंस होगा और एक्सपीरियंस आप लगाते हैं तो आपको यहाँ पे एक्सपीरियंस का डिटेल देना होगा, कहाँ से आपको एक्सपीरियंस मिला है, कितने वर्ष का आपके पास एक्सपीरियंस है, आपको यहाँ पे देना होगा। और जो आपका एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट होगा उसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ आपको अटैच करके सेंड करना होगा, जो कि फोटोकॉपी और सेल्फ अटेस्टेड आपको अटैच करना होगा। इसके बाद नंबर इलेवन में यहाँ पे दिया गया नेशनलिटी, तो यहाँ पे आपको इंडियन लिखना होगा। और इसके बाद नीचे आपको दिया गया इसमें डोमिसाइल सर्टिफिकेट का आपको यहाँ पे नंबर आपको देने के लिए, यानी जो आपका निवास प्रमाण पत्र होगा उसका जो प्रमाण पत्र क्रमांक संख्या होगा उसे आपको यहाँ पे देना होगा, यानी जो सर्टिफिकेट नंबर होगा उसे आपको देना होगा। और इसके बाद आपको अपना आधार नंबर देना होगा, जो आपका आधार नंबर होगा। और इसके बाद नंबर फोर्टीन में यहाँ पे आपको दिया गया इसमें employment exchange registration card number आपको देने के लिए, यानी अगर आपका रोजगार कार्यालय में रजिस्ट्रेशन होगा तो उसका आपको यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर देना होगा। और जिस भी रोजगार कार्यालय से आपका रजिस्ट्रेशन होगा कार्यालय का आपको नाम देना होगा और रजिस्ट्रेशन नंबर आपको देना होगा। अगर आपका रजिस्ट्रेशन होगा तो, रजिस्ट्रेशन नहीं होगा तो इसे आप यहाँ पे ब्लैंक छोड़ सकते हैं। और इसके बाद नंबर नेक्स्ट में यहाँ पे दिया गया आपको मोबाइल नंबर देने के लिए, जो आपका मोबाइल नंबर होगा उसे आप लिखेंगे। इसके बाद आपको अपना ईमेल आईडी देना होगा, जो आपका ईमेल आईडी होगा। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे आपको बताया गया है, यहाँ पे आपको दो सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व भी आपको देना होगा, जो कि यहाँ पे दिया गया इसमें चार बाई दस का आपको यहाँ पे सेल्फ एड्रेस इन्वॉल्व देना होगा। और दोनों पे कम से कम आपको यहाँ पे चालीस रुपये का पोस्टल स्टम्प यानी आपको डाक टिकट लगा करके सेंड करना होगा, जो कि यहाँ पे सेल्फ एड्रेस आपको यहाँ पे इन्वॉल्व देना होगा। इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे प्लेस देना होगा जहाँ से आप फॉर्म को फिलअप करते हैं। और इसके बाद आपको डेट देना होगा जिस भी डेट में फॉर्म फिलअप करते हैं। और इसके बाद यहाँ पे ऊपर आपको सिग्नेचर करना होगा। सिग्नेचर करने के बाद इसके बाद नीचे एक और यहाँ पे फॉर्म दिया गया है जो कि यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन का है। तो यहाँ पे सिंपली जो आपको यहाँ पे लिखना होगा, सबसे पहले यहाँ पे आपको अपना नाम देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको फादर नेम देना होगा। इसके बाद जितना भी आपका एज होगा, जो कि आप एज पहले से कैलकुलेट कर चुके हैं, तो यहाँ पे आपको केवल ईयर में अपना एज देना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपका जो एड्रेस होगा, अस्थायी एड्रेस होगा, उसे आपको यहाँ पे फिलअप कर लेना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको डिस्ट्रिक्ट फिलअप करना होगा। फिलअप करने के बाद नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद इसके बाद यहाँ पे आपको प्लेस देना होगा, डेट देना होगा और ऊपर यहाँ पे आपको सिग्नेचर कर देना होगा। और इसमें जो आपको फॉर्म मिलेगा, दो पेज में यहाँ पे फॉर्म मिलेगा, एक तो एप्लीकेशन फॉर्म होगा और एक यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन आपको फॉर्म दिया जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा फॉर्म है फिलअप हो चुका है। और इसके बाद बात करते हैं कौन-कौन से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट इसमें लगा करके सेंड करना होगा। तो यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाने के लिए मैंने यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट लिस्ट बनाया हुआ है, इन्हीं में से आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा, जिसके लिए भी आप अप्लीकेबल होंगे वही डॉक्यूमेंट आपको लगाना होगा। सबसे पहले आपको अपना बर्थ सर्टिफिकेट लगाना होगा, यानी जो आपका जन्म प्रमाण पत्र होगा उसे आप लगाएंगे। जन्म प्रमाण पत्र नहीं बना होगा तो उसके स्थान पे आप टेंथ का जो सर्टिफिकेट मार्कशीट होगा जिसपे कि डेट ऑफ बर्थ दिया होता है उसे आप लगाएंगे। इसके बाद आपको अपना एजुकेशन क्वालिफिकेशन लगाना होगा, जो भी क्वालिफिकेशन दिखाए होंगे फॉर्म में टेंथ ट्वेल्थ उसका आपको मार्कशीट और सर्टिफिकेट लगाना होगा। इसके बाद आपको कास्ट सर्टिफिकेट लगाना होगा। अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट होंगे तो अपना कास्ट सर्टिफिकेट लगाएंगे। अगर आप ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट होंगे तो आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट लगाना होगा, जो कि यहाँ पे केवल ई डब्ल्यू एस के लिए होगा। अगर आप एस सी, एस टी या ओ बी सी कैंडिडेट होंगे तो आपको अपना कास्ट सर्टिफिकेट यानी जाति प्रमाण पत्र आपको लगाना होगा। और यहाँ पे आपको दो एक्स्ट्रा फोटो भी देना होगा, जो कि एप्लीकेशन फॉर्म के साथ स्टेपल करके आपको यहाँ पे दो एक्स्ट्रा फोटो आपको देना होगा। जो फोटो आप एप्लीकेशन फॉर्म पे चिपकाएंगे उसी के समान सेम आपको दो एक्स्ट्रा फोटो आपको एप्लीकेशन फॉर्म के साथ सेंड करना होगा। इसके बाद आपको आधार का फोटो कॉपी देना होगा, डोमिसाइल सर्टिफिकेट का फोटो कॉपी देना होगा, यानी आपको निवास प्रमाण पत्र का फोटो कॉपी देना होगा। अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं यानी फिजिकल हैंडीकैप कैंडिडेट हैं तो उसका आप सर्टिफिकेट लगाएंगे। और इसके बाद लास्ट में यहाँ पे दिया गया ईएसएम के लिए, यानी आप भूतपूर्व सैनिक हैं और फॉर्म फिलअप करते हैं जो आपका डिस्चार्ज सर्टिफिकेट होगा उसे आपको लगाना होगा। और जो भी यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाएंगे सभी आपको सेल्फ अटेस्टेड आपको डॉक्यूमेंट लगाना होगा। और जो आपको यहाँ पे सेंड करना होगा, सेंड करने के लिए भी मैंने यहाँ पे एड्रेस दिया हुआ है, इसी एड्रेस पे आपको यहाँ पे सेंड करना होगा। और जो यहाँ पे डॉक्यूमेंट लिस्ट मैंने बनाया हुआ है उसका जो पीडीएफ है आप लोगों को टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, वहाँ से आप डॉक्यूमेंट लिस्ट का पीडीएफ डाउनलोड करके डॉक्यूमेंट यहाँ पे आप चेक कर सकते हैं। और इसमें जो आपको सेंड करना होगा केवल आपको रजिस्टर्ड पोस्ट आपको करना होगा। और जो लास्ट डेट है सेंड करने के लिए पाँच अक्टूबर तक फॉर्म को फिलअप करके सेंड कर सकते हैं। जिस भी डॉक्यूमेंट के लिए आप अप्लीकेबल होंगे वहीं आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट लगाना होगा। और इसके बाद बात करते हैं इनवलप के ऊपर आपको डिटेल कैसे लिखना होगा। तो सबसे पहले इनवलप के ऊपर आपको लिखना होगा application for the post आप। इसके बाद आपको पोस्ट नेम देना होगा, जैसे यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है पोस्ट नेम देना होगा। और इसके बाद आपको अपना कैटेगरी देना होगा, जो आपकी कैटेगरी होगी ओबीसी, एससी, एसटी, जो कैटेगरी होगी कैटेगरी अपना देंगे। और इसके बाद नीचे आपको यहाँ पे टू लिखना होगा। और इसके बाद यहाँ पे आपको एड्रेस लिखना होगा, जो कि यहाँ पे आपको सेंटर का एड्रेस लिखना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको फ्रॉम लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका एड्रेस होगा, होम एड्रेस होगा, उसे आपको यहाँ पे लिखना होगा। ऐसे आपको यहाँ पे इनवलप के ऊपर लिखना होगा। और इसी इनवलप के अंदर डाल करके सभी डॉक्यूमेंट और जो आपका एक्स्ट्रा इनवलप होगा जिसपे कि आप चालीस चालीस रुपये का पोस्टल स्टैम्प लगाएंगे उसे भी आपको डाल करके इसी में सेंड करना होगा। जो कि जो आपका यहाँ पे जो सेल्फ एड्रेस इन्वलप होगा उस पर केवल आपको अपना एड्रेस लिखना होगा, ऊपर आपको टू लिखना होगा। और इसके बाद जो आपका एड्रेस होगा उसे आपको लिखना होगा। और इसके बाद सभी डॉक्यूमेंट लगा करके आपको सेंड करना होगा। और यहाँ पे आपको केयरफुली ध्यान देना होगा, इसमें जो आपको सेंड करना है दो यहाँ पे एक्स्ट्रा सेल्फ एड्रेस इनवलप आपको यहाँ पे देना होगा, जो कि दोनों पे आपको चालीस चालीस रुपए का डाक टिकट लगा करके सेंड करना होगा। और कोई अदर जानकारी चाहिए या आपको फॉर्म को फिलअप करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है तो आप नीचे comment से कमेंट कर सकते हैं, वहाँ पर मैं आपको जानकारी दे दूंगा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो कृपया वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड के साथ शेयर भी कर दीजिए। जो भी फ्रेंड्स यहाँ पे two army headquarter regiment Meerut में फॉर्म फिलअप करना चाहते हैं वो भी फॉर्म को फिलअप कर लें। और अभी तक आप अपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को दबा दीजिए। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।